दोस्तों इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में हमने देखा है कि आजकल सेफ्टी को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, दोनों बायर्स भी और मैन्युफैक्चरर्स भी, क्योंकि सेफ्टी जब आप रोड पर अपनी गाड़ी को लेकर निकलते हैं तो बहुत ज़्यादा मैटर करती है। इन्हीं सब बातों को देखते हुए गवर्नमेंट ने भी नॉर्म्स जारी किए थे कि आपको मिनिमम टू एयरबैग्स जो हैं वो बेस वेरिएंट से ही देने पड़ेंगे, जिसके बाद की आजकल गाड़ियों के हर वेरिएंट में आपको मिनिमम टू एयरबैग्स देखने को मिलते हैं जो पहले नहीं आते थे। इसी को ध्यान में रखते हुए अगर थोड़ा सा लग्जरी सेगमेंट की तरफ़ जाएँ तो यहाँ पर हमें एक नया फीचर देखने को मिलता है जिसको कहते हैं adas. अब adas बेसिकली होता क्या है? एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम, जो कि कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जो आपको ऑटोमेटेड तरीके से सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर सेंसर्स, कैमराज, रेडार्स का इस्तेमाल किया जाता है और व्हीकल के आसपास के एनवायरनमेंट को डिटेक्ट किया जाता है और उससे ड्राइवर की रियल टाइम इंफॉर्मेशन और अलर्ट्स को जनरेट किया जाता है ताकि कोई भी कोलिजन्स या फिर पोटेंशियल हैजार्ड से बचा जा सके। adas के अलग अलग लेवल्स होते हैं कि किस तरीके की टेक्नोलॉजी, किस लेवल का adas जो है आपकी गाड़ी में लगाया गया है और वो ड्राइवर को वार्न करने के काम में आता है ताकि वो अलर्ट रेज कर सके, वाइब्रेशंस कर सके, सिग्नल्स रेज कर सके डिस्प्ले पर, या फिर गाड़ी का कंप्लीट कंट्रोल लेके उसको एक सेफ्टी पैरामीटर में ट्रांसफ़र कर सके ताकि कोई भी मिसहैपनिंग होने से बचे। अगर हम adas के अलग अलग लेवल्स की बात की जाए तो यहाँ पर हमें पाँच तरीके के, इनफैक्ट छह तरीके के adas देखने को मिलते हैं, जिसमें आपका सबसे पहला आ जाता है ज़ीरो, नो ऑटोमेशन, जिसमें कि ड्राइवर पूरा जिम्मेदार होता है अपनी गाड़ी का। उसके बाद में first level driver assistance, second partial automation, third conditional automation, fourth high automation और फाइव फुल ऑटोमेशन। तो ये अलग अलग तरीके के adas हमें देखने को मिलते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं छह ऐसी गाड़ियों के बारे में जो कि अफोर्डेबल हैं अगर थोड़ा सा उनके प्राइस सेगमेंट को देखा जाए, और उनमें आपको adas का लेटेस्ट फीचर भी देखने को मिलता है। तो सबसे पहले गाड़ी की बात कर लेते हैं, ये है हमारी M G Astor. M G Astor is one of the cheapest car India में जो आपको इस वक्त देखने को मिलती है, जो कि adas से इक्विप्ड है। इस गाड़ी की शुरुआत शार्प वेरिएंट से होती है, जो कि इसका बेस वेरिएंट है, जो कि adas टेक्नोलॉजी से इक्विप आता है, जिसकी की प्राइस 14.66 लाख से शुरुआत हो जाती है। अगर हम सेवी वेरिएंट की बात करें जो फर्दर आगे अपर लाइनअप में वेरिएंट आता है, जो कि सोलह लाख नब्बे हजार रुपए का हमें देखने को मिलता है, वो भी adas लेवल टू फीचर्स के साथ में हमें देखने को मिलता है, जिसमें कि emergency braking, lane keep assist और एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों दूसरी गाड़ी जिसकी हम बात करने जा रहे हैं वो है आपकी hyundai की verna। Verna अभी ऑल न्यू आपको फेसलिफ्ट में देखने को मिली है और hyundai verna के अंदर आरडी कॉम्प्लिएंट इंजन ऑप्शंस जो हैं वो अवेलेबल कराए गए हैं और पूरी की पूरी नई फीचर लिस्ट इसके अंदर डाली गई है और उसके साथ साथ ये गाड़ी पूरी बाहर से रीवैम्प की गई है एक्सटीरियर से। न सिर्फ कन्वीनियंस फीचर, इस गाड़ी के साथ में हमें बहुत जबरदस्त सेफ्टी टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलते हैं, जिसमें आपका adas लेवल टू भी इंक्लूडेड है। adas इस गाड़ी के एस एक्स ऑप्शनल वेरिएंट से स्टार्ट होता है, जो कि चौदह लाख छियासठ हजार रुपए का हमें देखने को मिलता है और it goes all up to seventeen point three eight lakhs depending upon your engine and gearbox option. लेकिन हमको adas सिर्फ सीवीटी और टर्बो पेट्रोल इंजन में ही देखने को मिलता है।
थर्ड कार जिसकी हम बात करने वाले हैं वो होगी हमारी होंडा सिटी फेसलिफ्ट। होंडा ने भी अभी अपनी होंडा सिटी को, जो कि इनकी ऑल टाइम फेवरेट कार है और इंडिया की भी ऑल टाइम फेवरेट सेडान है, इसको एक रिवैम्प करके फेसलिफ्ट में लॉन्च किया है और ये गाड़ी कम्पीट करती है hyundai verna से। पहले जब होंडा सिटी को हाइब्रिड वर्जन में लॉन्च किया गया था तब सिर्फ हाइब्रिड वाले वेरिएंट में ही हमें adas देखने को मिलता था, लेकिन नई आरडी कॉम्प्लिएंट सिटी फेसलिफ्ट में भी हमें adas देखने को मिलता है। सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट की अगर बात करें तो वी वेरिएंट जो कि होंडा सिटी में आता है, जो कि 12.37 लाख से स्टार्ट होता है, वहां पर होंडा का सेंसिंग स्वीट के साथ में आता है, जिसको कि वो इस तरीके से टर्म करते हैं, which is again a synonym for ADAS. इसके साथ साथ ये गाड़ी 4 airbags, E S P H S A के साथ में आती है और रियर कैमरा एज स्टैंडर्ड हमें इसमें देखने को मिलता है। अगली गाड़ी जिसकी हम बात करने वाले हैं वो होगी हमारी महिंद्रा XUV700। ये गाड़ी अपने ब्रांड का, महिंद्रा का फ्लैगशिप मॉडल है फिलहाल after Alturas got discontinued, and ये one of the first car है जिसमें कि adas को इंट्रोड्यूस किया गया था। ए एक्स सेवन वेरिएंट जो कि adas के साथ इक्विप है, इस प्राइस है 22.32 लैक्स, जिसके अंदर की सबसे ज्यादा adas features देखने को मिलते हैं, जैसे कि emergency braking, forward collision warning, lane departure warning, high beam assist and traffic sign recognition. इसके साथ साथ यहाँ पर एक लग्जरी वेरिएंट भी आता है जिसमें आपको एडिशनल adas features देखने को मिलते हैं, जैसे कि ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर सेट और एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल। दोस्तों फाइनल दो गाड़ियों की बात कर लेते हैं, फिफ्थ और सिक्स नंबर पे जो आती हैं वो होंगी आपकी 2023 Tata Harrier and Safari. Updated Tata Harrier और Safari X Z A plus optional variant से जो अवेलेबल हैं, वहां पर आपको adas के फीचर्स देखने को मिल सकती हैं, जो कि usual X Z A plus variant से 1 लाख रुपया महंगी है। इसके अंदर आपको automatic emergency braking, forward and rear collision warning, lane departure warning, high beam assist, rear cross traffic alert, blind spot detection जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और ये दोनों गाड़ियां अभी हाल ही में ऑटो एक्सपो 2023 में हमें रेड एंड डार्क एडिशन में भी देखने को मिली थी, जिसमें कि रेड कलर के इंसर्ट जो है वो दोनों गाड़ियों में प्रोवाइड किए गए थे, जो कि इस वक्त आपको ग्राफिक्स में भी दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों this was all about this video, thank you so much for watching. अगर इसके ऊपर आपके मन में कोई डाउट्स, कोई कंफ्यूजन है तो please mention the same in the comment section, I will try to answer that. Video अच्छी लगी हो तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye bye, take care of yourself, have a good day and remember always drive safe. Bye bye guys.